इंडिया हमारी हमसाया कंट्री है तो इसके बारे में सुनते ही सबसे पहली चीज क्या आती है आपके माइन के अभी बजा आगा ना भिडू दुश्मन हमारे लिए तो अच्छा नहीं है इंडिया जैसे हम उनको इतना नहीं पसंद करते इस लिए कि वह इंडिया है हमारा कोचना पड़ेगा सौ बार और पाकिस्तान तो नंबर बनते हैं विरोजगारी नहीं थी मुल्क के कापिल वासला यह नौजवान मुल्क कोड़कर नहीं जा रहे थे लेकिन इंडिया वालों के इस तरह की है कि वह कभी भी ना अगर पॉजिटिव पर चले जाए उनके बारे में क्या सोचते हैं? जो वीडियो में काफी मज़ा आने वाला है काफी इंट्रस्टिंग होने वाली आए तो भी नस के पूरी देखना इंडिया हमारी हमसाया कंट्री है तो इसके बारे में सुनते ही सबसे पहली चीज़ क्या आती है आपके मारी दुशमन दुशमन क्वाउंडरी की वज़ा से वह इंडिया है और यह पाकिस्नान है वैसे ही लोग हैं वैसे कलचर आए वैसे खाना है और सब कुछ सेमी है बस एक बाउंडरी आ गई है लेकिन एक सोच का भी डिफरेंस मेंटेलिटी काफी ज़्यादा चेंज है आपको वैसे आगर मोका मिलें इंडिया जाने का तो मुझे देखने का ज़ूर शौक है ताज महल देखने का बहुत शौक है मुझे और वहाँ की जूलिरी वहां की ड्रेसे और दूसरी चीज़ा जिस था उनको शौक होता है ना अकसर अगर कभी पूछे तो उनको होता है पाकिसान आके देखने का इसी तरह पाकिस्तानियों को भी शौक होता है कि इंडिया को एक दिफा जाकर विजिट जुरूर किया जाए अगर इंडिया को हम मतब कैटिग्री इसमें डिवाइड करें मतब के रैंक दें तो आप उसको कौन सा रैंक देंगी किस हिसाब से मतब अच्छी है बुरी है वहां के लोग कैसे हैं और सबसे पहली चीज आपको इंडिया के बारे में सोचके क्या आती है माइड दुश्मन की लाव चीजी अच्छी चीज क्या आती है उसकी साडियां इंडिया के कपड़े या साडियां और जूलिरी क्योंकि वो तो ओवर यहां वर्यां सेवन रंग टूंगी पाकिस्तान तो नंबर युन पे हैं पाकिसान तो चान है हमारी उसके बगार हम नहीं और वह हमारे बगार नहीं है अपाकिस्तानी लड़किया इंडिया के वर में क्या सोचते हैं? इंडिया के वर में पॉजिटिव जो है तो मैं पॉजिटिव सोची रखती हूं इंडिया के नाम आते ही एक डिवेलपिं मुलक और एक ऐसा मुलक जिवालप्ट है? इंडिया के लिए मैं जो फिल्म एक्टर्स हैं या मुवीज हैं उनकी टॉप लेवल की आईटी उनका देखने हैं एजूकेशन देखने हर चीज में सबसे पहले इंडिया ही आता क्योंकि इस ताइम जो है कंपीट करने वाला चाइना को इंडिया ही है आप क्या सोचती हैं इंडिया के बारे में बिसाइड उनकी तरकी तरकी शरकी कुछ भी? मैं यह़ी सोचती हो कि हमनरे हमसाया मुलक है वरसगीर के बाद हम अलाग हुए थे ह zat हम अलाग हुए थे यह कि हमारे अशाओं हम होऑोंड ने तोran byłe धान लेकिन जो भी थाएज दैणया में 10 यहां 10 लोग भी होंगे तो उनके दिल में नफरत हो कि हम में भी वह बोल दें कि एंडिया एसले लिकिन फिर भी दिल में की जगा हाट कोनर होगा तो दोड़ा अपके आपके दिल में कौन सा कॉनन है वहां साड़े तो आप दी पसंद हैं वहां साड़े तो आप पसंद हुआ यह पाकिस्तानी इतने कमाल के हाथ नो डाउट यहां की प्यारे बड़ मुझे वहां एक जादा बहुत प्यारा अभी शेक प्रेमर है कुम गुम बगया वह आता था और उसका रॉक्षार वाला इतन क्या नाम है मेरा नाम सहीता है आपका मर्याम अच्छा आप मावट यकीना शकल से भी लग रहा है दोनों बहुत मिलते जुद्धे आपको फखर महसूस होता है कोई आपको कहें कि आप अपनी मामा पर बहुत ज़्यादा हमें नजर नहीं आ रही है वो दोनों सेम टू सेम ह यहादा हिए पीडिया के बारे में ना देखा जाए तो सेम सेम है सब कुछ क्यूंकि व.» दोस्ति Цाथे हैं याँ हमारा कल्चर बहुत जादा मिलता बाकी यह कि आपके बड़े पहमाने पर चले जाएं तो हर जगा पर धुश्मनी निकरा आती है वैसे अच्छै अगर ताल अगर पॉजिटिव पे चले जाएं उनके अंदर एक ना मुखालफत का पॉइंट रहे चाहता है चाहे वो जो कुछ भी हम जितना अच्छा हो जाएं तो मेरे ख्याल सगर हम दोस्ताना रवाया भी कर लें कहीं ना कहीं वो कहते हैं कि सांप मर गया और लाठी भी नी टूटी कोई सिर्द्र गी वो है तो वो उनके साथ वही कुछ होने वाला आथ अच्छे आपको इंडिया की कौं सी एक ऐसे चीज इंसपारिक कर्ति है इंस्पाइरिंग तो वहां कुछ भी नहीं है इंस्पाइर पाकिस्तान से जादा कुछ भी नहीं हो सकता हमारे लिए जितने हमारे बज़र्गों ने कुर्बानिया नहीं हमारे लिए हैं कोई ऐसे चीज उनका कल्चर लगा लें उनके कुछ भी कुछ भी नहीं है कल्चर तो स है तो अच्य है वो बीने फूर रजी चाते हम भी निचाते हैं वो भी सुकून चाते हैं तो ऐसे है तो पिर ये सुकून कोन नी पारा होने देता है हाँ ये उपर वाले ये सवाल आपने बड़ा अच्छा किये ये जो हमारे बड़े-बड़े सियास्टदान बेठेंढेंड ये खुदी गेम्स क्येलती हैं खुदी स्कून और वे स्कूनी पैदा करते हैं और यहां वाले तो बस अपनी उडरियों पर नाच रही होते हैं जो अब भाम है सारी तो हम ना नूनली को कहते हैं ना पीटी आई को कहते हैं न किसी भी जमाद को रहना चाहिए मुखालफत तो हमारा दीन नी चीखाता हूम है तो डेफिनेटली हम मुस्लिम है अजय तो दोस्ती चाहते हैं और माइनॉरिटी को स्पोर्ट करना यह तो काईदा आजम ने भी माइनॉरिटी का एक खास हिस्सा रखा तो क्यों ही हम उनको चाहेंगे कि हमारे द एक डॉक्टर नुटी बिंडिया के बारे में क्या सोच्टे हैं एंडिया के बारे में आप अश्या चाहिए। कि इंडिया के बार में चीज इंस्पायर करती है वो यह है कि इंडिया तरक्की बहुत जड़ी का रहा है और मैं यह ही चाहूंगी कि इंस्टेड और एंविंग देर सकसेश हम भी उस तरफ चाहें और इंडिया में लिटरिसी रेड बहुत जाए है तो पाकिस्तान उस चीज पे अमल करें और अपना लिटरिसी रेड बढ़ाएं बिकस्मी बिइंग दॉक्टर इंडिया इस चीज में आएं परहाई की तरफ आएं और आगे बढ़ें जैसे लड़कियों का होता है कि लड़कियों ने सिर्फ टीचिंग करनी है यह दो फिल्ड ज्यादा प्रफर की जाती है तो आप इनसे हटकर भी कुछ प्रफर करेंगी हां क्यों नहीं प्रफर करेंगे अब मुझे लगता है कि तिंग्जा चेंजिंग और माइंसेट भी चेंज हो रहा है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ डॉक्टर ही एग यह प्रफेशनल जो लड़कियां कर सकते हैं वो एक्सेल माशाला से हर फील में करी हैं प्रवाइड दो करते हैं घर के काम स्कूल पढ़ाती हूं माशाला तो फिर आप हाउसवाइफ क्यों कहा रही है तो बहुत है यसा तेकिन बागी तो सारे घर की काम करने होते हैं चले जाले अच्छे मुझे पताएं इंडिया एक हमारी हमसाया हमारा मुल्क है इसके वारे में क्या सोचती है क्या सोचना है कि वो हमारा मतलब के हमारे लिए तो अच्छा नहीं है इंडिया जैसे हम उनको इतना नहीं पसंद करते इसलिए कि वो इंडिया है हमारा दुश्मन है पाकिस्तान का तो वहां के लोग तो हमारे जैसे ही है ना हाँ लोग तो हर जगा ही है लोग तो अच्छे कोमतों के लड़ते हैं तो फिरी सी लिए दूशन थीयुक्त आज बताएं बारे जी जी मुझे पताएं तो कौमी नजरहिया क्या मतलब इसका मतलब यह है कि उनकी सौच हमसे मैं यह पूछना चाहरी हूं आपसे के एक हम साया मुल्क होने के नाते आप इंडिया के बारे में क क्या सोचते हैं कि हमारा कल्चर काफी एक दूसर से मैश कल्चर तो हमने उनकी बहुत सारी गैर जरूरी रिवायात हमने अडॉप्ट किये जो हमारे ना इसलाम में है ना माश्री में और ना ही वह होनी चाहिए ठीक है ना दूसरा यह कि हमारा मजभव एक नहीं है को दो कोमी ना मचैन सी मुसल्मान रहते हैं से ज्यादा मसलमान इंडिया में पिर वह मुसल्मान एक मॐम हमारे दुश्मान। पर जूल्म करते हैं ज्यातियां करते हैं सलाम लेकूम। आप पाकिस्तानी इंडिया के बारे में क्या सोचते हूं कि वह हमारी नेबरिंग कंट्री है और अच्छा एक वो मुल्क है और अच्छी मुझे उन से कोई पॉजिटिव वाइब जाती है आप पॉलिटिकल पार्टी को साइट पर रख दें वैसे हमारे जैसे लोग है मैं यह पॉलिटिशन होते हैं यह थोड़ा सा कॉंफलेक्ट पैदा करते थे दौनों कंट्री में लेकिन अगर आप देखें उनके व्लोग देखें उनके कल्चर को देखें तो हम जैसे ही हैं बाकी चीज़ें नेगिटिव और पॉजिटिव दोनों साइट पो इंडिया को डस में से कितने निंबर देना चाहिए सेवन सेवन क्यों सेवन क्यों कि कुछ नेगिटिव चीज़ें उनको अगर हम ना हाइलेट करें अगर पॉजिटिव के लिये जाएं तो मुझे लगता है वह हम जैसे लोग हैं कल्चर से में अगर आप पंजाब को देखे तो उनका पंजाबी होगा पंजाबी नहीं बोलेगा और जो इंडियान है ना अगर वो एवन कैनेडा भी चले जाएंगे वह अपनी लेंग्विच को नहीं छोड़ते तो यह एक उनकी बड़ी पॉजिटिविटी है और एक उनका फूड बड़ा अच्छ है मैं तो उनके व्लॉग्स वगारा इंडिया को अच्छा बता रही है बट कुछ लड़कियां आज भी ऐसी हैं कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों को अदलब दुश्मनी की नजर से आज भी देख रही हैं जो पाकिस्तान से इंडिया आना चाहती है पर यह तो शाय उनका फ्वाबी रह जाएगा क्या आप ल लोग जाना चाहते हैं तक कमेंट करके जरू बताई तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं तो प्लीज हमें कमेंट में जरू बताई और लाइक सब्सक्राइब जरू की जिए तब तक के लिए जैश्वी चुनाओं बाई-बाई